नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel online study with D K में। दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आने वाले CTET और UPTET EXAM दो हज़ार उन्नीस के लिए हिंदी भाषा से संबंधित तीस प्रश्नों का एक प्रैक्टिस सेट। और प्रश्न जो है जिस प्रकार से CTET और UPTET EXAM में पूछे जाते हैं उसी प्रकार के प्रश्न आज के हमारे इस वीडियो में शामिल हैं। और इन प्रश्नों के माध्यम से आप अपने आप को देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कितना स्कोर आप यहाँ पर कर पाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, शिक्षण के बाल केंद्रित सिद्धांत में शिक्षक की भूमिका होती है। तो शिक्षक की भूमिका यहाँ पर क्या होती है? गौण, न्यूनतम महत्वहीन या छात्र के सहयोगी रूप में। चार विकल्प आपके सामने हैं और आप उत्तर अपना कमेंट्स में दे सकते हैं। तो यहाँ पर शिक्षक की जो भूमिका होती है वो होती है छात्र के सहयोगी रूप में। ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण की निम्नलिखित में से कौन सी विधियां हैं? तो भाषा शिक्षण की यहाँ पर कौन सी विधियां हैं? मॉन्टेसरी पद्धति, किंडरगार्टन पद्धति, बेसिक शिक्षा योजना या उपरोक्त सभी। तो जी हाँ, यहाँ पर भाषा शिक्षण की ये सभी विधियां हैं। ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। अगला प्रश्न लेते हैं, एक शिक्षक को छात्रों में पठन कला के विकास के लिए बालकों के उच्चारण, पठन गति तथा तथ्य, विराम आदि चिन्हों पर किस प्रकार ध्यान देना चाहिए? तो किस प्रकार का ध्यान देना चाहिए? प्रकट ध्यान, प्रत्यक्ष या सम्यक ज्ञान या उचित ध्यान। तो देखिए यहाँ पर इन सभी के लिए शिक्षक को किस प्रकार का ध्यान देना चाहिए? तो यहाँ पर हमारा जो उत्तर बनेगा वो बनेगा शिक्षक को प्रत्यक्ष ध्यान देना चाहिए। ऑप्शन बी यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर हिंदी भाषा की समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो क्या वहाँ पर सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है? अभ्यास कार्य, शिक्षण प्रक्रिया, आकलन या पाठ्यपुस्तक। तो शिक्षण जो प्रक्रिया है, देखिए हिंदी भाषा की समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित कर रहे हैं हम यहाँ पर, तो उसके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण होगा शिक्षण प्रक्रिया। ऑप्शन बी होगा यहाँ हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, मौलिक शिक्षण प्रदान करने के लिए कौन सी विधि सर्वोत्तम विधि है? तो मौलिक शिक्षण प्रदान करने के लिए कौन सी विधि यहाँ पर सर्वोत्तम विधि होगी? पाठ्यपुस्तक प्रणाली, कक्षा कथा विधि, समवाय विधि या प्रश्नोत्तर विधि। तो मौलिक शिक्षण की बात हो रही है तो वहाँ पर प्रश्नोत्तर विधि जो होगी ये सर्वोत्तम विधि होगी। ऑप्शन डी हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा किसका साधन है? तो भाषा साधन होता है हमारे भावों को, हमारे विचारों की अभिव्यक्ति का। तो निश्चित ही यहाँ पर उत्तर बनेगा हमारा ऑप्शन सी, भाषा जो है भाव अभिव्यक्ति का साधन है। चलिए अगला प्रश्न है, लेखन कौशल के विकास में सहायक है श्रुतलेख, प्रतिलिपि या ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, डी है वर्तनी ज्ञान। तो यहाँ पर हमारा उत्तर बनेगा ऑप्शन सी ए और बी, जिसके अंदर श्रुतलेख और प्रतिलिपि दोनों ही सहायक होते हैं।
चलिए अगला प्रश्न है, उपचारात्मक शिक्षण का प्रमुख कार्य है। तो उपचारात्मक शिक्षण का प्रमुख कार्य क्या होता है? छात्रों का ध्यान उनकी त्रुटि की ओर खींचना, बी है अधिगम सुधार, सी है शिक्षण सुधार, डी है शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग। तो यहाँ पर हमारा उत्तर बनेगा ऑप्शन ए, छात्रों का ध्यान उनकी त्रुटि की ओर खींचना और उनकी त्रुटियों को दूर करना, ये हमारा उपचारात्मक शिक्षण का प्रमुख कार्य होता है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, रचना शिक्षण में अव्यवस्था उत्पन्न होती है सार्थक शब्दों के प्रयोग से, निरर्थक शब्दों के प्रयोग से, सी है यहाँ पर ए और बी दोनों से, और डी है ज्ञान के अभाव से। देखिए रचना शिक्षण जो होते हैं उसके अंदर अव्यवस्था उत्पन्न होती है निरर्थक शब्दों के प्रयोग से, ऑप्शन बी। चलिए अंतर्वाक्य संकल्पना जो है ये किससे संबंधित है? तो अंतर्वाक्य संकल्पना जो है ये संबंधित है ऑप्शन बी वाइगोत्स्की से संबंधित है। चलिए अगला प्रश्न है, भाषा के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो जो कथन यहाँ पर भाषा के संबंध में सही नहीं है उसे हमें यहाँ पर चयन करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट है भारत की भाषिक विविधता एक जटिल चुनौती है, बी है बहुभाषिकता बच्चे की अस्मिता का निर्माण करती है, सी है भाषाएं आपस में संपर्क संवाद करती है, और डी है यहाँ पर भाषागत विविधता एक समस्या है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर बनेगा जो भाषा के संबंध में कथन सही नहीं है वो है भाषागत विविधता एक समस्या है। चलिए अगला प्रश्न है, उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का सर्वोपरि उद्देश्य है। तो उच्च प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का सर्वोपरि उद्देश्य क्या होता है? विभिन्न साहित्यिक विधाओं का गहनतम ज्ञान प्राप्त करना, बी है सरसरी तौर पर तीव्र गति से पढ़ना, सी है भाषा के सौंदर्य शास्त्र से परिचय, और डी है निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील इस्तेमाल। तो यहाँ पर हमारा उत्तर बनेगा निजी अनुभवों के आधार पर भाषा का सृजनशील उपयोग या इस्तेमाल, ऑप्शन डी होगा यहाँ हमारा उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ है। तो सतत मूल्यांकन का एक निहितार्थ क्या होता है? बच्चों की भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना, बी है बच्चों की परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना, सी है प्रतिदिन परीक्षाएं लेना या हर महीने परीक्षाएं लेना। तो यहाँ पर जो उत्तर बनेगा वो होगा ऑप्शन ए, बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना। चलिए अगला प्रश्न है, सीखने के नियमों का प्रयोग प्रमुख रूप से होता है। तो सीखने के नियमों का प्रयोग प्रमुख रूप से कहाँ पर होता है? कक्षा कक्ष शिक्षण में, मूल्य शिक्षण में, ज्ञान के विकास में या शैक्षिक गुणों के विकास में। तो यहाँ पर उत्तर होगा सीखने के नियमों का प्रयोग जो होता है मुख्य रूप से कक्षा कक्ष शिक्षण के अंदर ये देखने को हमें मिलता है। ऑप्शन ए होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, शिक्षक द्वारा सामान्य रूप से बालक में किस भाषा कौशल का विकास किया जाता है? अब देखिए यहाँ पर प्रश्न जो है वो हमें देखना है सामान्य रूप से शिक्षक द्वारा सामान्य रूप से बालक में कौन से कौशल का विकास किया जाता है? श्रवण का, वाचन का, पठन का या लेखन का। शिक्षक जो होता है वो बच्चों में, विद्यार्थियों में सभी कौशल का विकास करते हैं, परंतु यहाँ पर बात की जा रही है एक सामान्य रूप में बच्चों में कौन सा कौशल विकसित होता है। नहीं तो शिक्षक तो चारों ही कौशल विद्यार्थी में विकसित करते ही हैं, तो एक सामान्य रूप से देखा जाए तो श्रवण कौशल का विकास करते हैं, क्योंकि जिस प्रकार शिक्षक कक्षा कक्ष के अंदर निर्देश देते हैं, बोलते हैं और बच्चे उसका श्रवण करते हैं। चलिए अगला प्रश्न है, राजा, यहाँ पर एक अगला हमारा एक गद्यांश है और इस गद्यांश से संबंधित प्रश्न को हमें यहाँ पर देखना है। राजा की तस्वीर भी दिखाई पड़ी सुदर्शना को और दीदी से बोली, राजा होता है तो बड़ा मजा आता है, ना जाने कब से शैतान को नहीं देखा। गर्मी या छुट्टियों में घर आएगा, हो सके तो एक बार फिर चली आना। कोलकाता में अच्छे से अच्छे स्कूल हैं, यहाँ किसी को मैं पढ़ा सकती थी। कुल एक तो लड़का है, उसे भी कच्ची उम्र में ही आंखों की ओट कर दिया, तो फिर बात ही क्या बनी। ढोलन कुछ कुछ सहमत हुई। राजा की बात छिड़ते ही बेचारी की आंखें छलछला आती है। कुछ सोच करके बीच बीच में मेरे मन में यह बात नहीं आती और यह बात नहीं आती, लेकिन लेकिन कैसा, सुदर्शना ने पूछा। तो यहाँ पर आगे जो है वैसे थोड़ा सा बड़ा है और आप नहीं पढ़ पाते हैं तो आप थोड़ा सा वीडियो को रोक लीजिएगा। कमर्शियल एग्जीक्यूटिव की पत्नी बनने के लिए बहुत कुछ छोड़ने को तैयार रहना पड़ता है, समझी टुटुल। क्या क्या दफ्तर में किसी ने कहा कि बेटे को अपने पास नहीं रख सकते? यह बात नहीं। शादी के बाद दिल्ली बदली हो गई और फिर चेन्नई, फिर मुंबई और चेन्नई से मुंबई हमारी बदली चौबीस घंटे की नोटिस पर हुई थी। तो विश्वास करोगी, डेविडसन साहब ने ट्रंक कॉल से पूछा, श्याम लेंदू अगर तुम्हें मुंबई में पोस्ट कर दूं तो ये बोले खुशी के साथ, खुशी के साथ, यदि इससे कंपनी की गरिमा हो। कब जाना है बताइए। डेविडसन साहब बोले, मैं बहुत कम समय दे रहा हूँ, इसका मुझे दुख है, पर यदि कह दूं कि परसों तो ये राजी हो गए और बोले मैं परसों ही मुंबई ऑफिस में रिपोर्ट करूंगा, और सुनते ही गुस्से से लाल हो गई। सुदर्शना काफ़ी का प्याला नीचे रख करके विस्मय से दीदी की ओर ताकती रही। क्या कह रही हो, यह माल असबाब समेटने बांधने के मामले में तुम एकदम लदड़ हो। वह दीदी अब नहीं है, माँ को बता देना। जवाब में पढ़कर शासन की आदत से दीदी अब एकदम टंच हो गई।
तेरे श्यामल तो बस मुझे वही छोड़कर अगले दिन मुंबई भाग आए और मैं यहाँ गंधमादन पर्वत पैक करके दफ्तर की गोदाम में पहुंचकर पति की खोज में मुंबई चल पड़ी। वहाँ पहुंचकर भी डेढ़ महीने तक ताजमहल होटल में रहना पड़ा। हाँ, होटल का खर्चा जरूर कंपनी ने दिया था। क्या खर्च से ही सब कुछ है? होटल में रहने के क्या कष्ट हैं, यह बात लोगों को भी लोग जरा भी नहीं समझते। अब देखिए यहाँ पर इससे संबंधित हमें कुछ प्रश्न मिलेंगे और इन प्रश्नों के उत्तर हमें यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर पहला प्रश्न जो है वो राजा कौन है। अब ये इस गद्यांश से संबंधित कुछ प्रश्न हैं, यहाँ पर देखते हैं इनके उत्तर। देखिए राजा कौन है, तो राजा जो है वो यहाँ इस गद्यांश के अनुसार श्यामलेंदु और ढोलन का बेटा है। ऑप्शन बी होगा यहाँ पर इसका उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, अनुच्छेद में रक्त स्थान कब जाना है बताइए, कथन किसका है? तो निश्चित ही श्यामलेंदु जो था ये एक एग्जीक्यूटिव था और यहाँ पर ऑप्शन बी होगा इसका उत्तर। चलिए अगला प्रश्न है, सुदर्शना को ढोलन की किस बात पर आश्चर्य हुआ? तो सुदर्शना को ढोलन की किस बात पर आश्चर्य हुआ? उसने लड़की को बोर्डिंग में क्यों नहीं रखा, वह इतनी अच्छी कॉफ़ी कैसे बना सकती, यह जानकर, या वह इतना सामान अकेले पैक कर सकी यह जान करके। तो उसे आश्चर्य इसी बात को हुआ था कि वह इतना सामान अकेले कैसे पैक कर सकी। चलिए ऑप्शन सी होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। अगला प्रश्न है, कॉमर्शियल एग्जीक्यूटिव की पत्नी बनने के लिए बहुत कुछ छोड़ने को तैयार रहना पड़ता है। इस कथन में छोड़ने शब्द ठीक किसकी ओर संकेत करता है? तो यहाँ पर पति, देवर, जीवन का सुख या बच्चों को हॉस्टल में डालने की इच्छा या परिजनों के साथ होटल में रहने की इच्छा। तो यहाँ पर जो उत्तर बनेगा वो है जीवन का सुख, ऑप्शन सी। कच्ची उम्र में ही आंखों की ओट कर दिया, अनुच्छेद में इस प्रयुक्त इस कथन का अभिप्राय क्या है? तो इसका अभिप्राय क्या यहाँ पर होगा? तो बचपन में ही राजा को बाहर भेज दिया, ये इस कथन का अभिप्राय यहाँ पर है। चलिए, इस समय श्यामलेंदु किस शहर में तैनात है? देखिए गद्यांश में सबसे पहले लाइन में हमें पता चलता है कि कोलकाता में बहुत अच्छे स्कूल हैं, तो यहाँ श्यामलेंदु जो है इस समय कोलकाता के अंदर तैनात है, ऑप्शन ए। चलिए अगला प्रश्न है, इस गद्यांश में श्यामलेंदु की नौकरी के विषय में क्या ज्ञात होता है? तो इसमें ज्ञात क्या होता है, वह अक्सर बदलती रहती है, उसमें स्थानांतरण की कोई गुंजाइश नहीं है, या उसकी नौकरी में स्थानांतरण बहुत होते हैं, या उसकी नौकरी में होटल में रहना आवश्यक है, या सभी कथन सत्य हैं। तो हमने देखा कि उसकी नौकरी के अंदर स्थानांतरण बहुत होते हैं, ऑप्शन सी होगा यहाँ पर इसका उत्तर।
चलिए अगला प्रश्न है, इस गद्यांश में डेविडसन साहब का क्या परिचय दिया गया? तो डेविडसन साहब वो साहब हैं जिनकी कंपनी में जो श्यामलेंदु हैं वो काम करते हैं, तो वो श्यामलेंदु के अधिकारी हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, ढोलन और सुदर्शना किस प्रकार आपस में संबंधित हैं? तो ढोलन और सुदर्शना आपस में किस प्रकार से संबंधित हैं? तो वो दोनों एक कार्यालय में कर्मचारी हैं, दोनों बहनें हैं, दोनों एक ही मकान में रहने वाले पड़ोसी हैं, या गद्यांश से कुछ ज्ञात नहीं होता, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा उत्तर होगा ऑप्शन बी, दोनों बहनें हैं। चलिए अगला प्रश्न है, ढोलन कुछ कुछ सहमत हुई गद्यांश के इस कथन का क्या अभिप्राय है? तो ढोलन कुछ कुछ सहमत हुई इस गद्यांश का यहाँ पर क्या अभिप्राय रहा? तो यहाँ पर फर्स्ट है ढोलन मुंबई छोड़ने के लिए तैयार हो गई और ढोलन को लगा कि राजा को वहीं पढ़न पढ़ना चाहिए। सी है वह राजी हो गई कि सुदर्शना और राजा दोनों बोर्डिंग में रहेंगे, और डी है ट्रांसफर होने पर वह सामान लेकर जाने के लिए रुकी रहेगी, या ई उपयुक्त में से कोई नहीं। तो वो ऑप्शन बी, उसे लगा, ढोलन को लगा कि राजा को वहीं पढ़ाना पढ़ना चाहिए, ऑप्शन बी। चलिए अब यहाँ पर आगे हमें एक पद्यांश मिलेगा, उस पद्यांश से संबंधित हमें प्रश्न को देखना है। पद्यांश बहुत ही अच्छा है और पहले भी आप इस पद्यांश को शायद पढ़ चुके होंगे क्योंकि आप बहुत अच्छी कविता है। चाहा नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं, चाहा नहीं प्रेमी माला बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाहा नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं, और चाहा नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं। मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पर जाए वीर अनेक। बहुत अच्छी कविता है। यहाँ पर कविता का उपयुक्त शीर्षक क्या है? तो ये शीर्षक आप जानते हैं, पुष्प की अभिलाषा इस कविता का शीर्षक है। ऑप्शन ए यहाँ पर हमारा उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न है, सुरबाला का अर्थ है। तो सुरबाला का क्या अर्थ होता है? तो सुरबाला का अर्थ होता है देव कन्या या अप्सरा। तो ऑप्शन बी होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। पुष्प की अभिलाषा क्या है? तो पुष्प की अभिलाषा यहाँ पर क्या है? उसे उस रास्ते पर फेंक दिया जाए जिस पर बलिदानी वीर अपना बलिदान देने जा रहे हैं। तो ऑप्शन सी होगा यहाँ पर हमारा उत्तर। अगला प्रश्न है, कविता से क्या प्रेरणा मिलती है? तो कविता से यहाँ पर हमें प्रेरणा मिलती है, देखिए देशभक्ति और साथ साथ त्याग की भावना की भी प्रेरणा मिलती है, परंतु यहाँ पर त्याग और देशभक्ति अलग अलग दे दिया है, तो हम यहाँ पर देशभक्ति को महत्व देते हैं, देशभक्ति की प्रेरणा हमें मिलती है। चलिए अगला प्रश्न है, इठलाऊं का क्या अर्थ है? तो इठलाऊं का मतलब होता है गर्व करना। ऑप्शन बी होगा यहाँ पर हमारा उत्तर।
तो दोस्तों ये थे आज के हमारे हिंदी विषय से संबंधित तीस प्रश्नों से संबंधित प्रश्न। और प्रश्न आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आता तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और आप हमारे साथ समय तक बने रहे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं जल्दी ही एक और नए किसी वीडियो के साथ।